Hi everyone, this is Shashank Singh and welcome back to my YouTube channel IAS point best way of learning. Friends, आज हम सभी अध्ययन करेंगे NCERT class 11 economics chapter number 6 के ग्रामीण क्षेत्रों में साख और विपणन के पॉइंट के बारे में आज सभी हम अध्ययन करने जा रहे हैं। जैसा कि कल मैंने बताया था कि ग्रामीण विकास का स्वरूप क्या है, कैसे कैसे क्या क्या होता है इत्यादि महत्वपूर्ण विषयों पर हमने चर्चा की थी। आज का जो हमारा टॉपिक है, आज का हमारा जो विषय है वह है ग्रामीण क्षेत्रों में साख और विपणन। साख का मतलब जैसा कि मैंने बताया था, साख को ही हम लोन समझ सकते हैं या ऋण कह सकते हैं या कर्ज कह सकते हैं। और विपणन का मतलब होता है कि बेचना। जैसे कोई किसान खेती करता है तो उस खेती के बदले में जो अनाज हमको उत्पन्न पैदावार होती है या उत्पन्न होता है, उसको आवश्यकता से अधिक जो बेचना रहता है, विक्रय करना रहता है, उसकी क्या व्यवस्था होती है ग्रामीण क्षेत्रों में क्षेत्रों में उसी को समझना है, उसी के बारे में इस पॉइंट में, इस टॉपिक में बताया जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो आखिरी तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि यह वीडियो आप सभी की परीक्षा की दृष्टि से अति आवश्यक एवं महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। आइए स्टार्ट करते हैं कि साख, सबसे पहले हम समझेंगे साख के बारे में और उसके बाद समझेंगे हम विपणन के बारे में। कृषि अर्थव्यवस्था की समृद्धि समय समय पर कृषि और गैर कृषि कार्यों में उच्च उत्पादकता प्राप्त करने के लिए मुख्य रूप से पूंजी के प्रयोग पर निर्भर करती है। बेसिकली आप इसको इस तरीके से समझिए, जैसे गांव में जो किसान होते हैं उनको खेती करने के लिए कुछ पूंजी की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि खेती करने से लेकर के फसल की बुआई से लेकर फसल की कटाई तक की अनेकों प्रक्रियाएं होती हैं। उसमें रोग लग जाते हैं, कीटनाशक दवाइयों का छिड़काव करना रहता है, अत्यधिक पैदावार हासिल करने के लिए उसमें उर्वरक डालने रहते हैं, सिंचाई करनी रहती है, फसल की निराई गुड़ाई करनी पड़ती है, जिससे कि हमको उच्च पैदावार और अच्छी किस्म की पैदावार प्राप्त हो सके। तो ये सब करने के लिए किसी भी किसान को पूंजी की आवश्यकता होती है। तो अगर मान लीजिए किसी किसान के पास पैसे नहीं है, पूंजी नहीं है, तो वह लोन लेता है, यानी साख कर्ज लेता है, ऋण लेता है। तो ये ऋण पहले गांव में साहूकार होते थे, काश्तकार होते थे, वो छोटे-छोटे किसान, लघु किसान को, जो सीमांत किसान होते थे, वो लघु किसानों को या छोटे किसानों को कुछ ब्याज पर, एक लिमिट नहीं रहती थी ब्याज की, उस पर लोन दिया करते थे। देखिए आगे बताया भी गया है कि खेतों में बीजारोपण से फसल पकने के बाद आमदनी होने तक की अवधि बहुत लंबी होती है। आपको पता ही होगा, अगर आप ग्रामीण क्षेत्रों से होंगे तो आपको तो इतना पता होगा कि फसल की बुआई से फसल की कटाई तक कितनी प्रोसेस होती है और कितना लंबा समय होता है।
इसी कारण किसानों को बीज, उर्वरक, औजार आदि के लिए ऋण लेने पड़ते हैं। यही नहीं, उन्हें अपने पारिवारिक निर्वाह, खर्च और शादी, मृत्यु तथा धार्मिक अनुष्ठानों के लिए कर्ज का ही आसरा रहता है। अब जैसे छोटे किसान हैं या ग्रामीण क्षेत्रों के मनुष्य हैं, इंसान हैं, तो उनके लिए क्या है, कोई भी धार्मिक आयोजन हुआ उसके लिए भी पैसे की ज़रूरत है, या किसी की डेथ हो गई तो अंतिम संस्कार के लिए भी पैसे की ज़रूरत, या किसी की शादी विवाह करना हुआ उसमें भी पैसे की आवश्यकता। तो कोई भी काम हुआ उसमें उनको पूंजी की ज़रूरत पड़ती है। तो उनके पास इतनी आमदनी नहीं रहती है कि वह पहले से ही अरेंज करके रखें और उस काम को आसानी से पूरा कर सकें। इसके लिए उनको साख की ज़रूरत पड़ती है, कर्ज लेने की ज़रूरत पड़ती है। स्वतंत्रता के समय तक महाजन और व्यापारी छोटे सीमांत किसानों और भूमिहीन मजदूरों से बहुत ऊंची दर से ब्याज वसूलने और ऋण खाते में हेरा फेरी का ऐसा कुचक्र चला रहे थे कि वे कभी भी ऋण पास से मुक्त नहीं हो पाते थे। पहले के जो साहूकार हुआ करते थे, जिनके पास महाजन जो जिनको पास धन की यानी कि अधिक डिमांड रहती थी, धन की भरमार पड़ी रहती थी, वो लोग छोटे किसानों को जब धन देते थे, कर्ज देते थे, तो समय समय पर ब्याज बढ़ाते रहते थे और हेरा फेरी करते रहते थे कि कभी वो उस ऋण से उऋण नहीं हो पाते थे, मुक्त नहीं हो पाते थे, उसी मोहपास में जकड़े रहते थे। भारत ने उन्नीस सौ उनहत्तर में सामाजिक बैंकिंग आरंभ कर इस व्यवस्था में एक बड़ा बदलाव लाने का प्रयास किया। यहाँ पर आपका एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन रहा है कि भारत ने सामाजिक बैंकिंग सेवा कब आरंभ किया, स्वतंत्रता के पश्चात कब आरंभ किया था। तो इसको आप सभी नोट्स में लिख लीजिएगा कि भारत ने सन उन्नीस सौ उनहत्तर में सामाजिक बैंकिंग सेवा आरंभ की और इससे किसको फायदा हुआ। तो आप ये लिख सकते हैं कि जो लघु किसान थे, छोटे किसान थे, यानी कि जो निर्धन व्यक्ति थे, वो साहूकारों महाजनों से जो ऋण लेते थे, धन लेते थे, उस पर मनमाना ब्याज वो लोग लगाते थे, जिससे कि वो कभी भी इस ऋण पास से मुक्त नहीं हो सकते थे। और इसी व्यवस्था को समाप्त करने के लिए सरकार ने सन उन्नीस सौ उनहत्तर में सामाजिक बैंकिंग सेवा की शुरुआत की। ग्रामीण साख आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए बहुसंस्था व्यवस्था का सहारा लिया गया। आगे चलकर उन्नीस सौ बयासी में राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना की गई। यह भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपका बन रहा है, यहाँ आप इसको लिख लीजिएगा कि राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक, जिसको शॉर्टकट में बोलते हैं नाबार्ड, की स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ बयासी में की गई। यहाँ पर यह भी पूछा जा सकता है कि यह क्यों की गई, तो आप यह बताएंगे कि ग्रामीण क्षेत्रों में साख की व्यवस्था को सुचारू एवं संयमित रूप से चलाने के लिए कि छोटे लघु सीमांत किसान जो हैं वो महाजनों और साहूकार के कर के ऋण पास से दबे ना रहें, उनसे उनको मुक्ति दिलाने के लिए एवं सस्ती ब्याज दरों पर लोगों को ऋण उपलब्ध कराने के लिए राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना की गई। यह बैंक संपूर्ण ग्रामीण विकास वित्त व्यवस्था के समन्वय के लिए एक शीर्ष संस्थान है। हरित क्रांति ने भी, हरित क्रांति क्या है इसके विषय में मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया है कि हरित क्रांति क्या है और इसके आने से किसको किसको के, यानी कि किस किस राज्य को कितना फ़ायदा हुआ और ये कितना हमारे देश, देश के डेवलपमेंट में कितना सहयोगी हुआ है, इसके भी बारे में मैंने आपको बता रखा है। हरित क्रांति ने भी ग्रामीण साख व्यवस्था में बहुत बड़े परिवर्तन का सूत्रपात किया है, क्योंकि इसने ग्रामीण विकास के विभिन्न घटकों को उत्पादक ऋणों की ओर उन्मुख कर विविधता प्रदान की। हरित क्रांति जब आई तो पहले क्या था कि नए नए बीज नहीं होते थे, वो उसी पुराने बीजों से ही फसल उगाई जाती थी। तो कितना भी उसमें उर्वरक डाला जाए, कीटनाशक दवाइयों का उपयोग किया जाए, लेकिन उतना उत्पादन नहीं मिल पाता था। जब से हरित क्रांति आई, नए नए उर्वरक आए, नए नए बीजों का उत्पादन हुआ, जिससे कि उसी सीमित ज़मीन पर ही अत्यधिक पैदावार की जाने लगी। इससे क्या फ़ायदा हुआ? किसानों को अधिक पैदावार मिलने लगी उसी लिमिटेड लैंड पर। आज ग्रामीण बैंक की संस्थागत संरचना में अनेक बहु एजेंसी संस्थान जैसे व्यावसायिक बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, सहकारी तथा भूमि विकास बैंक सम्मिलित हैं। ऐसे बैंक मिल जाते हैं जैसे गांव में हुआ सहकारी बैंक रहते हैं जो किसानों की सहायता के लिए ही बनाए गए हैं। ग्रामीण बैंक होते हैं, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक होते हैं, ये भी किसानों की और निर्धन लोगों की सहायता के लिए ही बनाए गए हैं कि उनको कहीं दूर भटकना ना पड़े, साहूकारों महाजनों से ऋण ना लेना पड़े इत्यादि की यानी कि सुविधा मुहैया कराने के लिए ही ऐसे बैंक की, ऐसे संस्थान की स्थापना की गई है।
ये सस्ती ब्याज दरों पर पर्याप्त ऋण की पूर्ति करना चाहती हैं। हाल ही में औपचारिक साख व्यवस्था में रह गई कमियों को दूर करते हुए स्वयं सहायता समूहों का भी ग्रामीण साख व्यवस्था में प्रादुर्भाव हुआ है। जैसे गांव में आपने देखा होगा कि महिलाओं के द्वारा, जो निर्धन महिलाएं होती हैं, उनके द्वारा स्वयं सहायता समूह चलाया जाता है, जिससे कि किस्त, जिसमें किस्त के ज़रिए पैसों का कलेक्शन होता है और जिसको भी आवश्यकता रहती है उसको दे दिया जाता है। फिर वह किस्तों के ज़रिए उस पैसे को जमा करता है, इससे कि दूसरे भी लोगों की आवश्यकताएं पूर्ति होती रहती हैं। तो ये रहा आपकी साख। साख के बारे में आप समझ गए होंगे कि पहले साख कैसे काम करती थी ग्रामीण क्षेत्रों में और अब उसी साख को नया रूप कैसे दिया गया है, उसके लिए क्या भारत सरकार ने क्या-क्या स्थापना किया, ये सब पॉइंट आपके क्लियर हो गए होंगे। कल हम आपको विपणन के बारे में बताएंगे। आशा है कि यह वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी यूजफुल सिद्ध होगी। अगर इस वीडियो में बताए हुए किसी भी टॉपिक, किसी भी पॉइंट के बारे में कोई भी डाउट्स हैं, आप उसको कमेंट बॉक्स में आकर के कमेंट करके अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। आप सभी बने रहिए, कल हम फिर आएंगे एक नए वीडियो, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए keep learning, stay connected. Thank you so much.